अगर मैं आपसे कहूं कि I-PAC जो प्रशांत किशोर का है वो इंडियन पीपल्स एक्शन कमेटी, वो एक कहीं ना कहीं कॉपी पेस्ट है एक अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन का, और जो प्रशांत किशोर पिछले लगभग 10 सालों से हिंदू 10 से 12, 12 से 13 सालों से हिंदुस्तान में जो कर रहे हैं वो कुछ और नहीं बल्कि अमेरिका से उन्होंने कॉपी पेस्ट कर कर रहे हैं यहाँ पे। तो आपको कैसा लगेगा? क्या आपको ऐसा लगेगा कि ये एक पर्दाफाश की तरह है? अगर आपको ऐसा लगता है कि ये पर्दाफाश की तरह है तो आज का एपिसोड एक पर्दाफाश ही है। लेकिन ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ये इन्फॉर्मेशन कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं है जिसके लिए आप भी आपको भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इन इन, इन इन्फॉर्मेशन तक पहुंचने के लिए। बहुत इजीली एक्सेसिबल है ये सारे इन्फॉर्मेशन। ये बात और है कि बहुत कम लोगों ने या शायद शायद किसी ने इस एंगल से सोचा नहीं प्रशांत किशोर के बारे में और उनके I-PAC के बारे में। आ, क्योंकि अगर सिर्फ आप I-PAC से आई को हटा दीजिए, यानी कि इंडियन, इन I-PAC का मतलब होता है I for India, P for people, A for action, C for committee. तो अगर सिर्फ आप इसमें इंडियन हटा दीजिए, पैक को छोड़ दीजिए, P A C people action committee अगर आप रहने दें, तो अमेरिका के अंदर आज के डेट में पूरे अमेरिका में लगभग 527 पैक्स हैं, यानी कि पीपल एक्शन कमिटीज वहां पे बनी हुई है। और पहली पीपल एक्शन कमेटी अमेरिका के अंदर साल 1943 में बनी थी। और अगर इस पीपल एक्शन कमेटी जो अमेरिका का मॉडल है, अगर उसका आप सही से अध्ययन करेंगे तो आपको पिछले 12-13 सालों में जो प्रशांत किशोर हिंदुस्तान में कर रहे हैं, ऐसा लगेगा कि वो सब कुछ वहां से उठा करके और यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। अब सवाल सिर्फ यहां तक सीमित नहीं है कि वो कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, सवाल इससे भी कहीं ज्यादा बड़ा है। और बड़ा ये है कि जो पैक अमेरिका में है, पैक को वहां पे रेगुलेट करने के लिए बहुत सारे नियम, बहुत सारे कानून आए हैं, बहुत सारे संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किए गए हैं। लेकिन हिंदुस्तान में इस तरह के जो प्रयास प्रशांत किशोर ने किए हैं और आज के डेट में और भी बहुत सारी कंपनियां इस तरह की आ गई है, इनको कंट्रोल करने वाला आज के डेट में कोई नहीं है। और ये एक तरह से अड्डा बना हुआ है ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने के लिए, खास करके पॉलिटिकल क्लास का। तो आज के एपिसोड में, आज इस, आप चाहें तो इसको पर्दाफाश कहिए, चाहे फिर जो भी इसका नाम दीजिए, लेकिन आज के एपिसोड में हम Indian people action committee Prashant Kishor की जर्नी और उसके साथ साथ उससे ज़्यादा हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि अमेरिका के अंदर वो जो पैक की जर्नी है, पीपल एक्शन कमेटी की जर्नी है, क्यों आया, कैसे आया, क्या करते थे वो, और कैसे वो हिंदुस्तान के जो प्रशांत किशोर की जो I-PAC है उससे डिफरेंट है और उससे सिमिलर है। और इसी तरह से जिस तरह से अमेरिका के अंदर इस तरह के पीपल एक्शन कमिटीज बनी है, उसी तरह से यूरोप में भी पिछले 20 से 30 सालों में बहुत सारे इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन बनी है। और उसका क्या नाम है, उनका नाम यूरोप में अलग है, लेकिन नेचर काम करने का वही है। और वहाँ की सरकार भी इस तरह के पीपल एक्शन कमिटीज़ को कंट्रोल करने का बहुत प्रयास कर रही है। लेकिन हिंदुस्तान में अभी इसकी कोई चर्चा ही नहीं है, मतलब डिमांड तो बहुत दूर की बात है, कोई इस तरह से सोच ही नहीं रहा है कि पीपल एक्शन कमेटी कोई अमेरिका में है जिसका कॉपी किया जा रहा है, जिसको यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है अलग अलग ढंग से, और उसके पीछे पूरा मास्टरमाइंड आपके प्रशांत किशोर हैं। आपके लिए बस प्रशांत किशोर एक इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट होंगे, लेकिन जो पैक का इतिहास है, भूगोल है, ज्योग्राफी है, उसको अगर आप सही से स्टडी करेंगे तो आपको इसके पीछे एक बहुत गहरी साजिश तो मैं नहीं कहूँगा या मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन एक गहरा लंबा चौड़ा इसका आगे पीछे दाएं बाएं है जिसको समझने की ज़रूरत है, और वो बहुत कंसर्निंग चीज़ें हैं। अब इस चीज़ को समझने के लिए हिंदुस्तान में अभी आपको इसके ऊपर बहुत कुछ लिखा नहीं जा रहा है, इस तरह के पीपल एक्शन कमेटीज़ के ऊपर या इलेक्शन मैनेजमेंट के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा है, ऑलमोस्ट नहीं के बराबर है। लेकिन अमेरिका और यूरोप में दर्जनों नहीं सैकड़ों किताबें आपको मिल जाएगी जो इलेक्शन मैनेजमेंट के ऊपर लिखी गई है। और उन किताबों में से जो मुझे किताब, कुछ किताबों को मैंने पढ़ा, कुछ आर्टिकल्स को मैंने पढ़ा, उन किताबों में से जो सबसे अच्छी किताब मुझे लगी, जो किताब आपको आप को पढ़नी चाहिए अगर आप इलेक्शन मैनेजमेंट को समझना चाहते हैं और ख़ास करके ये समझना चाहते हैं कि जो प्रशांत किशोर कर रहे हैं वो कुछ नहीं बल्कि उन्हीं सब चीज़ों को पढ़ के वहाँ पे इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। और वो किताब का नाम है inside political campaign theory and practice, और इसके राइटर हैं गैरी ए कैपलैंड और कैरन एस जॉनसन कार्टे। इनका एक आर्टिकल भी है शॉर्ट में, अगर आप पढ़ना चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं। हालांकि ये किताब बहुत महंगी है, अमेजन पे अगर आप 15% डिस्काउंट के साथ भी अगर आप लेंगे तो इस किताब का दाम है छः हज़ार चार सौ तैंतालीस रुपये, यानी कि लगभग लगभग साढ़े छः सात हज़ार रुपये की किताब है ये। तो आ, बड़ी मुश्किल से मैंने जुगाड़ करके इधर उधर से पढ़ा इस किताब को, और इस किताब को पढ़ने का एक अलग मज़ा है। आपको लगे इस किताब को पढ़ने के बाद लगेगा कि प्रशांत किशोर हिंदुस्तान की पब्लिक को बेवकूफ़ बना रहे हैं, यहाँ के पॉलिटिशियन को बेवकूफ़ बना रहे हैं, और एक हो सकता है एक साजिश भी हो उसके पीछे। तो आ, उसके अलावा अब हिंदुस्तान में है एक दो किताब, एक प्रशांत किशोर के I-PAC में ही काम करने वाले हैं, शिवम शंकर सिंह हैं, उन्होंने बड़े ही अतरंगी अंदाज में एक किताब लिखा है, how to win in Indian election. मतलब उसमें बता रहे हैं कैसे इलेक्शन जीता जाता है, ये उसमें मंत्र दे रहे हैं। हालांकि आप जब इनसाइड पॉलिटिकल कैंपेन या कोई और भी किताब पढ़ेंगे जो यूरोप में या फिर जो अमेरिका में लिखा गया है, उन किताबों में कहीं पे भी कोई ये क्लेम करता हुआ नहीं दिखेगा कि how to win an American election और how to win यूरोपियन इलेक्शन या किसी तरह का इस तरह का क्लेम नहीं है, लेकिन ये इनकी बचपना है कि इस तरह का क्लेम ये करते हैं। और इन्होंने एक और किताब लिखी है art of conjuring alternative reality, जो कि कहीं ना कहीं एक ठीक ठाक सा टाइप टाइटल लग रहा है कि एक मतलब बेसिकली इसको अगर आप हिंदी में शॉर्ट में अगर मैं कहूँ तो एक झूठ को कैसे गढ़ा जाता है सोशल मीडिया के थ्रू, वो इस इस किताब में इन्होंने बताने का प्रयास किया है। इसके अलावा एक और किताब है रजत सेठी है, जो सुब्राष्ट्रा जो बीजेपी से जुड़ी हुई है, आरएसएस से जुड़ी उसके हस्बैंड हैं, उन्होंने लिखा है the last battle of Saraighat, जो कि बेसिकली ये नहीं है कि कैसे इलेक्शन क्या होता है या इलेक्शन स्ट्रेटेजी क्या होता है, इलेक्शन मैनेजमेंट क्या होता है, इलेक्शन कैंपेन क्या होता है, इस पे कम है। और ये किताब एक पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट ज़्यादा है कि एक किस तरह से नॉर्थ ईस्ट में आ, मुसलमानों का बांग्लादेश से माइग्रेशन हुआ और उनको आ, जो तुष्टिकरण की राजनीति की गई और किस तरह से उस तुष्टिकरण की राजनीति को ब्रेक किया जा करके इन लोगों ने। और ये बेसिकली नॉर्थ ईस्ट में जब पूरा कैंपेन चल रहा था बीजेपी का 2014 के बाद जब वहाँ कैंपेन शुरू हुआ पूरे नॉर्थ ईस्ट में, तो रजत सेठी और सुब्राष्ट्रा ये उस कोर कमेटी के वहाँ पे थे, ये लोग जा करके वहाँ बैठ करके और पूरा उन्होंने डिजाइन किया और सब कुछ किया था। तो वो एक्सपीरियंस एक तरह का ये किताब है कि मैंने क्या किया, कैसे किया और कैसे मैंने बैटल ऑफ लास्ट सराईघाट किया वहाँ पे। Battle of Saraighat actually last Hindu king का वहाँ पे बैटल था, तो उन्होंने लास्ट बैटल ऑफ सराईघाट लिखा है। तो बेसिकली बहुत सारी किताबें, तो मैं उसमें जाना नहीं चाहता हूँ बहुत ज़्यादा। डायरेक्ट हम आते हैं अमेरिकन जर्नी के ऊपर। एक ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि PAC Indian people action committee जो प्रशांत किशोर का है, वो पैक के ऊपर और भी मैं बहुत कुछ बताऊंगा, लेकिन पहले हम अमेरिकन जर्नी के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। तो 1943 से पहले सबसे पहली जो पैक है, पीपल एक्शन कमेटी है, वो अमेरिका के अंदर 1943 में बनी थी, जिसका नाम था CIO पैक, यानी कि जहां पे इंडिया में I-PAC है वहां पे थे, वहां पे उसका नाम था CIO पैक, जिसका फुल फॉर्म था Congress of Industrial Political Action Committee, Indian Political Action Committee Prashant Kishor का। और अमेरिका का पहले पहला पैक था Congress of Industrial Political Action Committee. अब इस नाम को एक्सप्लेन मैं करूंगा आपको क्यों जरूरी है इस नाम को समझना। 1943 में अमेरिका में पहला बनता है और 60 साल के बाद 2013 में हिंदुस्तान में I-PAC बनाते हैं प्रशांत किशोर। तो ये अमेरिका में ये कहानी शुरू होती है 1907 से, यानी कि 1907 में। 1907 में वहां पे टिलमन एक्ट एक कानून लाया गया था, जो कानून इसलिए लाया गया था क्योंकि वहां पे आप अगर अमेरिका के थोड़ी सी इकोनॉमी या वहाँ के समाज के बारे में थोड़ी सी भी जानते हैं तो ये जानते होंगे कि अमेरिका बहुत business oriented community, business oriented देश है। वहाँ पे हर कोई बिजनेस करने में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है। तो बिजनेस कम्युनिटी अमेरिका के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन या छोटे छोटे इलेक्शन को किस तरह से कंट्रोल करते थे, उसको फंड देते थे और फंड दे करके उनके डिसीजन को कंट्रोल करते थे, अपने हिसाब से कानून बनवाते थे उनसे। तो वो कुछ ज़्यादा बढ़ रहा था नाइनटीन सेंचुरी के एंड में, यानी कि उन्नीस सौ, अठारह सौ अस्सी, अस्सी, नब्बे के आसपास। तो उस चीज़ को रोकने के लिए 1907 में टिलमन एक्ट लाया गया था ताकि कॉर्पोरेट जो है वो इलेक्शन को फंड नहीं कर पाए। लेकिन कॉर्पोरेट तो पैसे का होता है, पैसा सबसे बड़ी ताकत होती है। तो जब कानूनी रूप से उनको मना कर दिया गया कि आप नहीं फंड कर सकते हैं, तो वहां पे आया, आ, आ, वहां पे क्या करने लगे, जो वहां पे बिजनेसमैन थे वो लोग क्या करने लगे कि जो उनकी फैक्ट्री का या जो उनकी कंपनी के अंदर लेबर ऑर्गेनाइजेशन या लेबर यूनियन या मजदूर संघ हुआ करता था, उनको अपने साथ मिला करके, और वो करते ये थे कि लेबर यूनियन को कंपनी ने पैसा दे दिया कि हम लेबर यूनियन के वेलफेयर के लिए या लेबर के वेलफेयर वेलफेयर के लिए ये हम ग्रांट दे रहे हैं, और वो ग्रांट का इस्तेमाल होता था पॉलिटिकल जो आ, लोग होते थे, जो इलेक्शन लड़ रहे होते थे, उनके लिए कैंपेन करने के लिए। यानी कि आपने एक मजदूर संघ जो, जैसे अब मान लीजिए भारत में मजदूर संघ है, मजदूर संघ को आपने फंड दे दिया कि ये हम आपको आपके लेबर के वेलफेयर के लिए दे रहे हैं पैसा, ग्रांट दे दिया आपने, और वो लेबर यूनियन का जो लीडर है वो उस पैसे का इस्तेमाल करे अपने लेबर को या लेबर के बाहर जो लोग हैं उनको मोबिलाइज करने के लिए किसी खास कैंडिडेट के लिए, किसी खास, चाहे वो एमएलए हो सकता है, एमपी हो सकता है या प्रेसिडेंट हो सकता है या कोई भी हो सकता है। तो इस तरह से उन्होंने इनडायरेक्ट ढंग से कॉर्पोरेट फंडिंग करने का कोशिश किया। अब इस चीज को रोकने के लिए, क्योंकि इस तरह का मिसयूज किया जा रहा था, सरकार को पता था, तो इस चीज को रोकने के लिए 1943 में स्मिथ कैनली एक्ट लाया अमेरिका में। और उसमें क्या किया गया कि जैसे पहले क्या था कि कॉर्पोरेट फंडिंग को, डायरेक्ट कॉर्पोरेट फंडिंग को रोक दिया गया था, गैरकानूनी बना दिया गया था। 1943 के इस एक्ट, स्मिथ कैंडली एक्ट से क्या किया गया कि कोई भी लेबर यूनियन किसी भी कैंडिडेट को फंड नहीं कर सकता है, सपोर्ट नहीं कर सकता है उसको, कि उसके लिए कोई कैंपेन नहीं कर सकता है, कोई भी लेबर यूनियन नहीं कर सकता है ये इस काम को। तो आ, पहले कॉर्पोरेट ने डायरेक्ट फंड करते थे, उसको गैरकानूनी साबित घोषित किया गया अमेरिका के कानून में। फिर उसके बाद लेबर यूनियन वही काम करने लगे, उसको भी गैरकानूनी 1943 में घोषित किया गया। तो 1943 के बाद क्या हुआ कि पहला पीपल एक्शन कमेटी बना और वो पहला पीपल एक्शन कमेटी था Congress of Industrial Political Action Committee. और ये क्या करते हैं बेसिकली कि पॉलिटिकल एक्शन कमिटीज क्या करती है, और ये एक नहीं है, आप कोई भी चार पांच दस कॉर्पोरेट बिजनेसमैन एक साथ मिलकर के एक एनजीओ जैसा है, ये एक एनजीओ बना दिया, उस एनजीओ को आपने फंड दे दिया और वो एनजीओ आपके लिए किसी भी व्यक्ति को, अपने किसी व्यक्ति को या जो पहले से ही कोई व्यक्ति है उसके लिए वो कैंपेन करेगा, उसके लिए वो प्रचार करेगा, उसके इलेक्शन में खड़ा करेगा, उसके लिए प्रचार करेगा, उसका सारा इलेक्शन मैनेजमेंट करेगा और उसको वो जिताएगा। हिंदुस्तान में है तो एमएलए का इलेक्शन हो, वहां पे है तो मेयर का इलेक्शन हो सकता है, प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो सकता है। और फिर वो जो एनजीओ जिसको जिताया है वो एनजीओ के लिए काम करेगा, एनजीओ के कहने पर कुछ पॉलिसीज निर्धारित करेगा और वो एनजीओ किसके कहने पे काम करेगा, जिसने उसे फंड दिया, यानी कि इनडायरेक्टली फिर ये I-PAC जो है, यानी कि जो पैक है अमेरिका का, जिसकी टोटल संख्या 527 है आज के रेट में, वो एक तरीका है जहां पे कि आप किसी भी कैंडिडेट के डिसीजन को, किसी भी पॉलिटिशियन के डिसीजन को आप कंट्रोल कर सकते हैं उनको फंड करके। ये मॉडल है अमेरिका का मॉडल है। हालांकि इस मॉडल को कंट्रोल करने के लिए भी बहुत सारे नाइनटीन सेवेंटीज़ में बहुत सारे लॉ लाए गए अमेरिका के अंदर, ताकि इस, इस तरह के कॉर्पोरेट, इस तरह के फंडिंग में, इस तरह के कंट्रोल में, इलेक्शन को जो इस तरह से कंट्रोल किया जा रहा था पैक्स के थ्रू, उसमें जितना हो सके जो गैर कानूनी तरीके हैं उसको कम से कम इस्तेमाल किया जाए, कॉर्पोरेट का डायरेक्ट उसमें कंट्रोल पॉलिटिक्स के ऊपर कम हो। तो नाइनटीन सेवेंटी में बहुत सारे एक्ट इसमें पास किए गए थे, लेकिन स्थिति वही थी कि बहुत ज़्यादा उस पर कंट्रोल करना संभव नहीं था। और आज के डेट में भी जो 527 पैक्स बने हुए अमेरिका अंदर, अमेरिका के अंदर, वो एक तरह का सिविल सोसाइटी है, उसको आप एनजीओ कह सकते हैं, जिनको हालांकि आप जिस तरह से कहेंगे कि इंडिया में एनजीओ को टैक्स बहुत रिबेट दिया जाता है, उसी तरह से अमेरिका में जितने भी पैक्स ये 527 जो हैं इनको टैक्स रिबेट दिया जाता है, यानी कि इनको कम टैक्स देना होता है सरकार को, जो भी ये काम कर रहे होते हैं इनको सस्ते दामों पे बिल्डिंग मिल जाती है। और कॉर्पोरेट भी इसको फंड कर सकता है। जैसे हिंदुस्तान में क्या होता है कि एनजीओ को एक कॉर्पोरेट कोई ना कोई फंड करता है, या एनजीओ जैसे रिलायंस ने अपना फाउंडेशन बना लिया, अजीम जी फाउंडेशन ने जो विप्रो के मालिक उन्होंने अजीम, अजीम प्रेम जी फाउंडेशन बना लिया, अपना ही एक एनजीओ बना लिया और अपने ही एनजीओ को वो फंड कर रहे हैं, और वो एनजीओ कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली इलेक्शन को भी इन्फ्लुएंस कर रहा है अमेरिका के अंदर। हालांकि हिंदुस्तान के अंदर अभी जो एनजीओ है वो इलेक्शन को उस तरह से इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा है यहाँ पे।
लेकिन वहां पे ये होता है कि आपने एक पैक बनाया, पैक जो है वो कहेगा पीपल एक्शन कमेटी, यानी कि हम लोगों के बिहाफ पे हम एक्शन करेंगे, हम पीपल, लोगों के बिहाफ, पीपल एक्शन कमेटी, तो लोगों के बिहाफ पे हम काम करेंगे, एक्शन करेंगे, लोगों को मोबिलाइज करेंगे, लोगों के जो ज़रूरतें हैं, लोगों की जो, जो पीपल फ्रेंडली जो एक्ट है, कानून है, उसके लिए हम लड़ेंगे, सड़कों पर उतरेंगे और उसके लिए हम कानून बनवाएंगे। लेकिन एक्चुअली होता यह है कि उस एनजीओ को, उस पैक को, उस सिविल सोसाइटी को फंड करता है कॉर्पोरेट, और इनडायरेक्टली कॉर्पोरेट अपने काम करवाता है, जो उसे एक्ट पास कराना होता है, जो उसे कानून पास कराना होता है, ये पैक वहां पे करवाता है। कॉर्पोरेट इन्हें फंड भी देती है, लेकिन फंड इनको पैसे के रूप में नहीं देगी। जैसे इंडिया में है कि आप फंड दे दिया, आपने किसी एनजीओ को, कोई भी बिजनेसमैन दे देता है, अपना खुद का भी एनजीओ बना लेता है। वहां पे आप ये जो नाइनटीन सेवेंटीज़ में जो कानून बनाया गया है इनको कंट्रोल करने के लिए, तो वहां पे आप किसी कोई भी बिजनेसमैन किसी पैक को पैसा नहीं दे सकता है फंड में, लेकिन आप उसे कोई बिल्डिंग दे दिया ऑफिस के लिए, आपने उसके लिए कोई इवेंट कर दिया, इवेंट को आपने फंड कर दिया, उसने वो कहीं पे मीटिंग कर रहा है, कोई कॉन्फ्रेंस कर रहा है, कोई मोबिलाइजेशन कर रहा है, तो आप उसको फंड कर दे सकते हैं, लेकिन आप उनको डायरेक्ट पैसा नहीं दे सकते हैं। तो गाड़ी दे सकते हैं, बंगला दे सकते हैं, उसके लिए जो भी ज़रूरतें हैं। आ, मतलब कहने के लिए इन्हें आम लोग, आ, मतलब ये होता है ना कि एनजीओ कैसे चलता है, तो एनजीओ लोगों के पैसे से चलता है, ऐसा कहा जाता है इंडिया में भी। कोई भी फंड आप दे सकते हैं, कोई भी ग्रांट दे सकते हैं। तो वहां पे भी ऐसे ही पैक के बारे में जो आ, क्लेम किया जाता है, जो कहा जाता है, वो यही कहा जाता है कि पैक पीपल एक्शन कमेटी है, लोगों के अधिकार के लिए लड़ने वाली कमेटी है, तो लोग इसको चंदा देते हैं और उसी चंदे से ये पैक चलता है। अब 2018 के इलेक्शन में इस पैक की क्या ताकत हो सकती है अमेरिका में अभी के डेट में, उसका आप अंदाजा लगाने के लिए सिर्फ मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा कि 2018 में जो इलेक्शन हुआ है अमेरिका में, प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ है, उसमें 527 में से जो 10 सबसे बड़े पैक्स हैं, यानी पीपल एक्शन कमेटी है अमेरिका के अंदर, उन्होंने पूरे उस इलेक्शन में दो करोड़ तिरानवे लाख उनचास हजार आठ सौ पिचानवे डॉलर, मिलियन डॉलर रुपए खर्च किए थे। आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना मतलब बड़ी इनका पावरफुल इनका लॉबी होता होगा जो इतने पैसे खर्च करते हैं। और सिर्फ टॉप टेन, सारे के सारे आठ सौ पाँच सौ सत्ताईस नहीं, जो दस सबसे बड़े हैं उन्होंने इतना खर्च किया है उस इलेक्शन में। और इस नाम पे कि हम ये लोगों की आवाज़ उठाने के लिए ऐसा कर रहे हैं, ये लोग डिमांड कर रहे हैं ऐसा चीज़ होना चाहिए, ये कानून आनी चाहिए, ऐसा पॉलिसीज बनना चाहिए, और उसके ऊपर ये इतना खर्च कर रहे हैं। और इसी कहते हैं कि अमेरिका के अंदर जो शुगर लॉ आया था या फिर जो पब्लिक हेल्थ लॉ आया था वहाँ पे नाइनटीन एटीज़ में, वो इन्हीं लोगों के प्रेशर के कारण हुआ था, इन I-PACs के प्रेशर के कारण ही वहाँ पे ये सारी चीज़ें हुई थी।
आ, अब आ, आ जाइए, ये है अमेरिका का स्टोरी। अब आ जाइए हिंदुस्तान में क्या हुआ। हिंदुस्तान आपको जैसा पता है, अगर नहीं पता है तो शॉर्ट में ये जान लीजिए कि प्रशांत किशोर 2011 से पहले अमेरिका में ही यूनिसेफ में काम करते थे। तो बहुत ऑब्वियस सा है, हम यहाँ बैठे बैठे हमने सर्च कर लिया, चार किताबें पढ़ ली, इंडियन इनसाइड पॉलिटिकल कैंपेन पढ़ ली, हमारे पास लगभग लगभग पच्चीस तीस किताबें हैं इलेक्शन मैनेजमेंट के ऊपर, हालांकि हिंदुस्तान से रिलेटेड नहीं है, तो हमने यहाँ पे पढ़ ली थी, तो वो वहाँ पे भी बैठ के पढ़े होंगे। हो सकता है कि इनसाइड पॉलिटिकल कैंपेन ये किताब भी उन्होंने पढ़ी होगी वहाँ पे। मुझे तो बहुत मशक्क़त करनी पड़ी है सात हज़ार की किताब पढ़ने में, बहुत जुगाड़ करके करना पड़ा, तो वो उन्होंने पढ़ा होगा। और वो जब हिंदुस्तान में आए तो न्यूट्रिशन के ऊपर काम कर रहे थे, मोदी से मिले, गुजरात सरकार से मिले, और वो यही सेम मॉडल अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल कॉपी पेस्ट नहीं है, लेकिन नाम तो कॉपी पेस्ट है ही, इसमें तो कहीं कोई जगह है ही नहीं नाम ना बोलने की कि वो पैक को ही यहाँ पे ला रहे हैं सिर्फ, जो कि ये इंडिया में तो इंडियन पॉलिटिकल एक्शन कमेटी हो गया। अब उन्होंने जो किया यहाँ पे, लार्जर उनका जो मोटिव था वो यही है। हालांकि अभी तक लोगों को समझ में नहीं आ रहा, आपको भी शायद समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जो आखिरी मकसद है वो यही है इस पैक का कि आप एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बनाएं जो लोगों को, जो भी लीडर है हमारा, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, उसको हम फंड करें, उसका हम इलेक्शन को मैनेज करें, उसके इलेक्शन को हम फंड करें, उसके लिए पैसे का जुगाड़ करें, उसके लिए हम रैलियों का जुगाड़ करें, उसके लिए हम पर्चा, पोस्टर, पंपलेट, स्पीच सब कुछ तैयार करेंगे। और जब वो जीत जाएगा तो फिर वो क्या जा करके लोकसभा में या राज्यसभा में या फिर विधानसभा में, विधान परिषद में क्या कानून को बनाएगा, किस कानून को सपोर्ट करेगा, क्या उसे करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये पीपल एक्शन कमिटीज कंट्रोल करने की कोशिश करेगी। और ये पीपल एक्शन कमेटी हिंदुस्तान में अभी कम से कम कॉर्पोरेट के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन इसकी संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। हो सकता है कि I-PAC प्रशांत किशोर जो हिंदुस्तान के कॉर्पोरेट, बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज हैं, उनके पीछे से उनका लिए काम कर रहा हो, लेकिन ये एक संभावना है, मैं क्लेम नहीं कर रहा हूँ, इसके पीछे मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है इस चीज़ को प्रूव करने के लिए। I-PAC के बनने से पहले जो जिस कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था 2012 में, I-PAC का तो 2013 में हुआ है, उस कंपनी के फॉर्म होने से पहले जिस कंपनी का फॉर्म हुआ था उसका नाम था सिटीजन फॉर अकाउंटेबल गवर्नेंस, यानी कि एक, एक ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नेंस को यानी कि पॉलिटिशियन को अकाउंटेबल बनाएगी। ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है और उसके लिए क्या करेगी ये, उसके लिए ये सरकार को स्कीम बना करके देगी, सरकार को पॉलिसीज बना करके देगी, सरकार को क्या करना चाहिए, कौन सी योजना लानी चाहिए, किस योजना को कैसे इंप्लीमेंट करना चाहिए, ये सारे चीजें अकाउंट ये बना करके देती है।
आज भी आप जाइए I-PAC के वेबसाइट पे, ये I-PAC का वेबसाइट है, मैं आपको दिखा दूं, अमेरिकन जर्नल आओ प्रशांत किशोर, हाँ ये है I-PAC का वेबसाइट। आप इस I-PAC के वेबसाइट पे आप जाइए, कहीं पे भी इस पूरे वेबसाइट में आपको कहीं पे भी ये जिक्र नहीं रहेगा कि उन्होंने चाय पे चर्चा करवाया था जो बहुत हिट गया था, I-PAC ने करवाया था या प्रशांत ने करवाया था, या उन्होंने नीतीश कुमार को इलेक्शन जितवाया है, या फिर उन्होंने प्रशांत किशोर को इलेक्शन जितवाया है, या अमरिंदर सिंह को जितवाया है, या हिंदुस्तान में जितने भी इलेक्शन को उन्होंने मैनेज किया है, किसी का कहीं कोई जिक्र इसमें आपको नहीं मिलेगा। तो फिर जिक्र किस क्या है यहाँ पे? I-PAC के वेबसाइट पे जिक्र आपको मिलेगा नीतीश के सात निश्चय, कैप्टन के नौ नुक्ते, मंथन, ये सारे आ, स्टालिन के भी आ, कुछ प्रोग्राम है यहाँ पे। यूपी के किसान आ, आपका हो गया 2020 में ये हो गया स्टालिन, स्टालिन केजरीवाल के 10 गारंटी, शिवसेना वचन, वचन शिवसेना के वच, शिवसेना का वचन मतलब मराठी में इसको बोलते हैं 2019 में शिवसेना वचननामा, जगन्ना नतर नतरल्लू मतलब वो तमिलनाडु में जो उन्होंने किया था, दीदी 10 उनिका जो उन्होंने पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के साथ किया था। और ये सात निश्चय क्या है, मैं बाकी का तो आप उतना नहीं समझे या नहीं समझे, नाम सुना हो या नहीं सुना होगा केजरीवाल के 10 गारंटी या फिर, लेकिन नीतीश कुमार के सात निश्चय तो सुना है। नीतीश कुमार का सात निश्चय इस I-PAC के वेबसाइट के क्लेम के अनुसार I-PAC ने बनाया है। और I-PAC कह रहा है कि हम इलेक्शन मैनेजमेंट वगैरह से हमारा कोई खास रास्ता नहीं है, हम तो ये काम करते हैं, हम केजरीवाल के 10 गारंटी को डिजाइन करते हैं, हम हम नीतीश कुमार के सात निश्चय को हमने डिजाइन किया है। और इसीलिए इस कंपनी का पहला नाम था सिटीजन फॉर अकाउंटेबल गवर्नेंस, यानी कि गवर्नेंस से रिलेटेड जो चीजें ये डिजाइनिंग करते हैं कि कौन सी स्कीम आनी चाहिए, नल जल होना चाहिए, लोगों को पानी मिलनी चाहिए, किस किस स्कीम के थ्रू मिलनी चाहिए, कैसे मिलनी चाहिए, क्या स्कीम होगा, ये इनका क्लेम है कि हम यही काम करते हैं, हम इलेक्शन मैनेजमेंट मैनेजमेंट नहीं करते हैं, कम से कम इस वेबसाइट के अनुसार यही है। क्योंकि आप सामने वेबसाइट खोलिए सिर्फ I-PAC का, आपको वही सारी चीजें दिखेगी। तो इसी से आप समझिए, अब सवाल ये उठता है कि क्या ये संभव है हिंदुस्तान में, और क्या सिर्फ यही एक तरीका है जहां पे कि आप पॉलिटिशियन को और गवर्नेंस को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, सरकार के मुद्दों को, सरकार के प्रोग्राम को, सरकार की पॉलिसीज को आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, यही एक तरीका है? जी बिल्कुल नहीं, एक और तरीका है, और वो तरीका का को जन्म देने वाले भी यही प्रशांत किशोर हैं। हालांकि उससे नाम उनका कोई एसोसिएट किया नहीं जाता है, हालांकि वो जैसे वो उन्होंने कभी बोला भी नहीं है कि ये मेरा आइडिया है, लेकिन अगर आप इनके आइडिया को और उस सरकारी तंत्र को अगर आप कंपेयर करेंगे तो आपको सेम चीज दिखेगा। प्रशांत किशोर को आपने कई बार आपने कहते हुए ये सुना होगा कि आ, जी देखिए आईएएस कोई बनता है, पहले वो डॉक्टर बन जाता है, फिर इंजीनियर बन जाता है, या कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, वो पूरी ज़िंदगी डॉक्टर या इंजीनियर की पढ़ाई करता है, उसके बाद फिर आप आई उसको वो आईएएस का एग्जाम देता है, वो आईएएस बन जाता है, ज़िंदगी भर डॉक्टर करने के बाद आईएएस बनने के बाद फिर वो जाकर के कहीं का एसपी बन जाता है, पुलिस विभाग में चला जाता है, कहीं का कलेक्टर बन जाता है, कहीं का रेवेन्यू डिपार्टमेंट में चला जाता है। तो उसने जो पढ़ाई किया, जो उसका एक्सीलेंस जिस फील्ड में है, उसका तो कोई यूटिलिटी ही नहीं है। तो फिर आप उसे, उस आईएएस को वो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों दे रहे हैं? और आईएएस वो जो होगा, जो डॉक्टर बन के गया है, जो जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई करके गया है, वो गवर्नेंस में क्या काम करेगा? उसका तो उस फील्ड में कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है ना, उसकी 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 उसने पढ़ाई की है। तो इनका ये कहना है कि जिसको आप लोग आ, सरकार की भाषा में लिटरल एंट्री कहते हैं, प्रशांत किशोर का और एक बहुत बड़ा धड़ा है, सरकार ने भी इस चीज़ को अब एक्सेप्ट कर लिया है। सरकार के अंदर कोई भी आईएएस बन सकता है बिना आईएएस की परीक्षा दिए हुए, अगर आप उस फील्ड के एक्सपर्ट हैं तो। जैसे कि सपोज कीजिए कि कोई व्यक्ति जो है वो पूरी जिंदगी, पूरा अपना जीवन उसने स्टडी किया हो या काम किया हो सेफ ड्रिंकिंग वाटर के ऊपर या न्यूट्रिशन, हेल्थ न्यूट्रिशन के ऊपर, या फिर एसएचजी के ऊपर उसने बहुत सारा काम किया हो पूरा जीवन, चाहे वो एनजीओ से जुड़ के काम किया हो, चाहे फिर वो किसी यूनिवर्सिटी से जुड़ के किया हो, चाहे वो प्रोफेसर हो। तो सरकार अब लेटरल बायलेटरल एंट्री कानून के तहत, नियम के तहत आ, उसको बिना आईएएस के एग्जाम में बिठाए हुए उसको एक आईएएस का ओहदा दे करके सचिव बना सकता है उस डिपार्टमेंट का। जैसे बिहार सरकार में जितनी भी एसएचजी है उसको कंट्रोल करने के लिए या फिर उसको गवर्नेंस करने के लिए किसी एक ऐसे व्यक्ति को आईएएस बना सकता है जिसने पूरे जीवन अपने या तो एसएचजी के ऊपर रिसर्च किया है या एसएचजी के साथ काम किया है, एनजीओ में रहते हुए, एनजीओ के बाहर, कैसे भी इसका उस फील्ड में एक्सपर्टसी हो। ये उनका कहना है, ये इसका स्टाइल है और यही चीज I-PAC कर रहा है। तो आप इस लार्जर कॉन्टेक्स्ट को समझिए कि I-PAC I-PAC कंपनी के थ्रू ये करने का प्रयास कर रहा है कि वो यहाँ की पॉलिटिक्स को, I-PAC यहाँ की गवर्नेंस को, पॉलिटिक्स को कम, असल तो उनका मकसद है गवर्नेंस को कंट्रोल करना कि कौन सा कौन सा पॉलिसीज आना चाहिए, कौन से स्कीम आने चाहिए, आ, कौन सी योजना बननी चाहिए। उस योजना को बनवाने के लिए, उस योजना को इन्फ्लुएंस, अमेरिका में क्या होता है कि पैक्स जो होती है, कौन सी योजना बनाएगा वो पॉलिटिशियन जाकर के, तो उस पॉलिटिशियन को वो सलाह देगा कि आपको मैंने इलेक्शन जिताया है तो आप ये पॉलिसीज बनाओ। ये वहां का मॉडल है। यहां प्रशांत किशोर उससे एक कदम आगे जा रहे हैं। वो ये कर रहे हैं कि आ, तुमको बनाने की जरूरत नहीं, तुम जीत गए इलेक्शन। 2015 में नीतीश कुमार को इलेक्शन जिता दिया गया और अब सात निश्चय हम आपको बना के देते हैं और इस सात निश्चय को आप इंप्लीमेंट कीजिए ग्राउंड पे। उस सात निश्चय में क्या रहेगा वो I-PAC ने पूरा डिजाइन किया। अब सवाल ये उठता है कि ये जो भी मॉडल है प्रशांत किशोर का, जो छुपा हुआ मॉडल है, ये मॉडल कितना हद तक कंट्रोल कर पाता है इंडियन पॉलिटिकल क्लास को? कम से कम बिहार में तो कंट्रोल नहीं कर पाया। बिहार में आए सात निश्चय को बिहार गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया, लेकिन अपने शर्तों पर। प्रशांत किशोर को डिक्टेट नहीं करने दिया गया। प्रशांत किशोर जब डिक्टेट करने की कोशिश किया जब प्रशांत किशोर ने, तो उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। तो आप इसी तरह से जब 2014 में मोदी सरकार बनी थी तो उस मोदी सरकार का प्रशांत किशोर के साथ जो मनमुटाव होने के पीछे कारण था, वो प्रशांत किशोर खुद ये बात कहते हैं कि वो मोदी जी के साथ काम इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि इलेक्शन जीतने के बाद जो करना था वो काम मोदी जी नहीं कर रहे थे। और प्रशांत किशोर ने यहाँ तक भी कहा है कि क्या पता मोदी जी कर रहे थे, प्रयास वो कर रहे थे, लेकिन प्रशांत किशोर को ज़्यादा जल्दीबाजी, ज़्यादा जल्दी करने की थी। और कहीं ना कहीं वो यही इंडिकेट कर रहे थे जो बायलेटरल एंट्री सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है, आज के डेट में भी लगभग बायलेटरल एंट्री से दर्जनों आईएएस ऑफिसर सेंट्रल गवर्नमेंट में बन के बैठे हुए हैं। तो वो कहीं ना कहीं इनके ही प्रशांत किशोर का और इनका ही प्लान था। तो ये कितना सही है कितना गलत है ये आप तय कीजिए, लेकिन इसके पीछे एक बहुत ही भयावह कहानी है। उस कहानी को आपको, आप सहमत रहिए असहमत रहिए, वो आपके, आपके अपने, आपका अपना डिसीजन होगा, लेकिन इसको जानना बहुत ज़रूरी है और इसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए। और इसीलिए हमने आज ये वीडियो बनाया है ताकि जब आप प्रशांत किशोर का नाम सुन रहे हो, प्रशांत किशोर के I-PAC का नाम सुन रहे हैं और प्रशांत किशोर के बारे में जब जान रहे हो, तो उसको, उनको जानने से पहले आप उनके इस एस्पेक्ट को भी समझिए कि कैसे प्रशांत किशोर का I-PAC या प्रशांत किशोर का जो मुख्य इंटरवेंशन है वो गवर्नेंस का है। वो सरकार को इलेक्शन मैनेज करने के बहाने इलेक्शन नहीं, बल्कि सरकार को कंट्रोल, सरकार की पॉलिसीज को कंट्रोल करने का, सरकार के नीति और सिद्धांत नियम उसको कंट्रोल करने का एक प्रयास था। सफल हुए नहीं हुए, अभी तक तो सफल नहीं हुए, कम से कम बिहार में ना ही मोदी सरकार के साथ सफल हो पाए, ना ही यहाँ पे वो सफल हो पाए हैं। सुशांत केशव मिश्रा एक और है, प्रशांत किशोर के बारे में, प्रशांत किशोर के आई के I-PAC के ऊपर, हालांकि उस पर ज़्यादा कुछ है नहीं, उनके ऊपर केस हुआ है, बहुत सारे फाइनेंशियल फ्रॉड का केस हुआ है जिसमें कोई सुशांत शेखर हैं, कोई सब मिश्रा हैं, इन लोगों ने मिलकर अक्टूबर दस अक्टूबर 2022 को I-PAC के खिलाफ केस किया है कि उनके बहुत सारे पैसे इन लोगों ने रख रखा है। तो वो छोटी मोटी चीज़ें हैं, ये कोई भी इंडिया में या कहीं भी बिजनेस ऐसे ही होता है, जो टू बी फ्रैंक अगर कहें तो बिजनेस में ऐसे झोलमोल होते ही रहते हैं। मैनेजमेंट फ़ी नहीं लेता है, I-PAC हो गया, ये कंपनी की तरह काम नहीं करता यूएस से बाहर, यूरोप में पिछले बीस सालों में कॉर्पोरेट फंडिंग के लिए प्रयास किया यूरोप में इसे हम आ, हाँ एक चीज़ बस, हाँ एक चीज़ बस और आ, जो मुझे छूट गया था मुझे बताना था, जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि यूरोप में भी इस तरह के प्रयास हुए हैं, और वो प्रयास है कि आ, मैंने आपको नाम नहीं बताया था कि यूरोप में, इस हिंदुस्तान में तो I-PAC हो गया आ, या सीएजी उसका नाम हो गया, यूरोप के अंदर उसका नाम आ, अमेरिका के अंदर पीपल एक्शन कमेटी है, और यहाँ पे यूरोप के अंदर उसका नाम है इंटरेस्ट ग्रुप फाइनेंशियल डोनेशन, या फिर उसे multi disciplinary group of corruption भी बोलते हैं, और इसको कंट्रोल करने का वहाँ पे भी पूरा प्रयास किया गया है। तो आज के लिए इतना ही, आ, बाकी मिलते हैं अगले एपिसोड में। नमस्कार।